नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev GK trick में। दोस्तों, हम लोग यहाँ पर सामान्य अध्ययन का टेस्ट सॉल्व करेंगे, जहाँ पर आपके 25 प्लस क्वेश्चन हैं। आपके कम से कम 20 क्वेश्चन आपको लाना अनिवार्य है इस टेस्ट में। तो अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि नोटिफिकेशन आपके पास आ पाए, क्योंकि इस चैनल पे आपको डेली कम से कम पाँच से छः वीडियो देखने को मिलते हैं। तो चलते हैं यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? तो एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है उत्तर प्रदेश का, ठीक है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है और ये आपके कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी। लखीमपुर खीरी, जो कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला आपका कौन सा है? लखीमपुर खीरी है। समझ गए ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, आधुनिक हिंदी खड़ी बोली गद्य साहित्य के जनक भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म कहाँ हुआ था? तो आधुनिक हिंदी खड़ी बोली गद्य के जो जनक माने जाते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था वाराणसी में, ठीक है। कहाँ पर हुआ था? वाराणसी में हुआ था। और इनका जो जन्म हुआ था 1850 ईस्वी में हुआ था, ठीक है, वाराणसी में। और इन्होंने अपने साहित्य के द्वारा एक ओर से देश का देखा जाए तो देश प्रेम लिखा है, तो दूसरी तरफ सामाजिक कृतियों पर भी काफ़ी हेल्प किया है। इन्होंने कई कृतियाँ लिखा है, जैसे भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, प्रेम तरंग, श्री चंद्रावली आदि इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, उत्तर प्रदेश के किस नगर में उत्तर मध्य क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र है? तो उत्तर प्रदेश के किस नगर में उत्तर मध्य क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र है? इस केंद्र का जो नाम है वो केंद्र है आपका प्रयागराज, ठीक है। क्या नाम है? प्रयागराज है। और ये जो है सांस्कृतिक केंद्र उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जिले में है और इसका उद्देश्य अपने क्षेत्र की कला साहित्य की समृद्धि का प्रचार प्रसार करना है, ठीक है, उनके प्रति जागरूकता लाना है। नेक्स्ट कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी नहर उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर है? ठीक है, तो उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन सी है? तो इसे जाना जाता है पूर्वी यमुना नहर, मतलब कि जवाब होगा आपका बी नंबर यहाँ पर पूर्वी यमुना नहर, ये उत्तर प्रदेश की है। अगर भारत की पूछता है तो शारदा नहर, लेकिन यहाँ पर पूछ, पूछ रहा है पूर्वी नहर, ठीक है। यह नहर आपके सहारनपुर जिले से निकलती है और इस नहर की कुल लंबाई लगभग है 1550 किलोमीटर है। इस नहर से उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, शामली, हापुड़, गाजियाबाद जिले से सिंचाई की जाती है। तो समझ गए होंगे ना। तो ये आपकी कौन सी है? पूर्वी यमुना नहर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर में वर्ष 2001 से 2011 तक कितनी वृद्धि हुई है? तो यहाँ पर 2011 की जो जन साक्षरता दर में वृद्धि हुई है वो कितने परसेंट हुई है? तो आपका होगा यहाँ पर जवाब ग्यारह दशमलव चार परसेंट, ठीक है। तो ग्यारह दशमलव यहाँ पर चार परसेंट इनकी वृद्धि दर हुई है। इनकी कुल साक्षरता दर जो है वो सिक्सटी सेवन पॉइंट सेवन है, ठीक है, सिक्सटी सेवन पॉइंट सेवन है। और जो 2001 में थी वो आपकी कितनी थी, छप्पन दशमलव तीन परसेंट थी। तो लगभग आपका ये निकला ना, एवरेज आपका निकला ग्यारह दशमलव चार परसेंट। नेक्स्ट कह रहा है सिंधु सभ्यता से जुड़े निम्नलिखित स्थलों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित नहीं है कौन सा, तो यहाँ पर आपका 57 है और 57 का जवाब हो जाएगा यहाँ पर जो डी नंबर लोथल। लोथल आपका सतलज पे नहीं है, ठीक है, लोथल आपका सतलज पे नहीं है, तो ये सतलज पड़ता कहाँ पर है? लोथल भोगवा नदी जो कि आपका गुजरात किनारे है, ठीक है, लोथल आपका भोगवा नदी जो गुजरात किनारे है। वहीं हड़प्पा, रावी, मोहनजोदड़ो, सिंधु नदी, आलमगीर, हिंडन नदी जो कि आलमगीर यूपी में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कह रहा है कि प्रथम जैन संगीति से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सत्य कथनों का चयन करिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या कह रहा है, प्रथम आपका कह रहा है प्रथम जैन संगीत का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था, क्या ये बात सही है? तो ये बात आपकी पाटलिपुत्र में संपन्न हुआ था, ये सही है, ठीक है। अच्छा, इनकी अध्यक्षता स्थूलभद्र ने की थी, यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए हैं, ठीक है, इनकी अध्यक्षता स्थूलभद्र ने दी थी, ये भी आपकी सही है, ठीक है। तीसरा कह रहा है यहाँ पर जैन धर्म का श्वेतांबर दिगंबर में विभाजन हुआ, ये आपका गलत है। आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर, अर्थात आपके दो क्वेश्चन यहाँ पर है। प्रथम जैन संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था और ये चंद्रगुप्त के मौर्य के शासनकाल में स्थूलभद्र की अध्यक्षता में हुआ था, और दूसरा आपकी इसकी अध्यक्षता स्थूलभद्र ने किया था। समझ गए होंगे इस क्वेश्चन का जवाब। नेक्स्ट कह रहा है भारत में मुगल वंश के संस्थापक बाबर के द्वारा लड़े गए विभिन्न युद्धों के सही क्रम का चुनाव करना है यहाँ पर। तो भारत में जो मुगल वंश के संस्थापक थे बाबर, इनके द्वारा प्रमुख जो युद्ध लड़े गए थे वो आपके कौन से लड़े गए थे? सबसे पहले पानीपत का युद्ध लड़ा गया जो कि 1526 में, फिर लड़ा गया आपका खानवा का युद्ध 1527 में, फिर चंदेरी का युद्ध लड़ा गया 1528 में, फिर घाघरा का युद्ध लड़ा गया 1529 में, फिर इसकी मृत्यु हो गई थी 1530 में। तो इसके अकॉर्डिंग आपका सी सही जवाब हो जाएगा, पानीपत, खानवा, चंदेरी और घाघरा। पानी पिया, खाना खाया, चल दिया, घर गया, मर गया, ये इसकी ट्रिक होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार किसी महिला को अध्यक्ष बनाया गया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार किसी महिला को अध्यक्ष बनाया गया, तो ये कब बनाया गया था? तो यहाँ पर देखिए कलकत्ता अधिवेशन 1917 में, ठीक है, कलकत्ता अधिवेशन 1917 में बनाया गया था। और अध्यक्ष कौन थी इसकी? एनी बेसेंट थी, ठीक है, एनी बेसेंट जो कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, इसलिए क्वेश्चन बहुत बनता है। और अगर बात करें कि प्रथम भारतीय महिला, तो प्रथम भारतीय महिला जो थी अध्यक्ष वो सरोजनी नायडू थी, जिन्होंने कांग्रेस के कानपुर अधिवेशन में किया था 1925 में, ठीक है। तो कानपुर अधिवेशन में जो भारतीय महिला थी तो वो भारतीय महिला कौन थी? सरोजनी नायडू थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में लखनऊ में विद्रोह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो लखनऊ में जो विद्रोह किया था वो आपका किया था किसने? बेगम हजरत महल, अर्थात जवाब आपका यहाँ पर सी सही हुआ, सही हो जाएगा। और यहीं पर अगर बात करें कि तात्या टोपे, तो तात्या टोपे कहाँ से किए थे? ये कानपुर से करे थे, ठीक है, कानपुर से। खान बहादुर खां कहाँ से किए थे? तो बरेली से किए थे, ठीक है, कहाँ से किए थे? बरेली से किए थे। और लियाकत अली जो थे वो आपके कहाँ से किए थे? तो आपके इलाहाबाद से किए थे, ठीक है ना। और लखनऊ का जो अधिवेशन हुआ था बेगम हजरत महल 4 जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ था, जिसको मार्च अठारह सौ अट्ठावन में कैंपबेल द्वारा आपका दबा दिया गया था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लेकिन वीडियो जरूर लाइक करिएगा ताकि हमको भी मोटिवेट मिले और हम दूसरा पार्ट इसको जल्दी लेके आते रहें। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो 1946 में कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो यहाँ पर बासठ का जवाब हो जाएगा ए नंबर, अर्थात पैथिक लॉरेंस, ठीक है। पैथिक लॉरेंस इसके कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष थे, जो कि मार्च 1946 में आया था, ठीक है। याद रखना मार्च है, ठीक है, कहीं कहीं पर आपका जुलाई होता है लेकिन शुद्ध आपका होगा यहाँ पर मार्च। मार्च 1946 में भारतीय नेताओं ने बातचीत के लिए भारत आया था। और इसके बाद इसके जो अध्यक्ष थे आपके कौन थे यहाँ पर? सर पैथिक लॉरेंस थे। इनके साथ और कौन आए थे? तो इनके साथ और आए थे अन्य सदस्य थे, सर स्टेफर्ड क्रिप्स थे, ए बी अलेक्जेंडर थे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहे हैं, क्वेश्चन कह रहा है स्थायी बंदोबस्त या स्तंभ स्तंभरारी व्यवस्था का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो स्थायी बंदोबस्त या स्तंभरारी व्यवस्था का जो प्रारंभ किया गया था वो किया गया था आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। और जो जमींदारी या स्तंभदारी बंदोबस्त व्यवस्था थी ये प्रारंभ आपकी सत्रह सौ तिरानवे से हुई थी। कब से हुई थी? सत्रह सौ तिरानवे से आपकी हुई थी। इसमें लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था, जिसका विस्तार बिहार, बंगाल, उड़ीसा, थॉमस मुनरो ने रैयतवाड़ी तथा हाल्ट मैकेंजी महलवाड़ी का प्रारंभ किया था। तो आपसे आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है मुनरो वाला कि रैयतवाड़ी व्यवस्था किसने लागू किया था? तो थॉमस मुनरो ने किया था। नेक्स्ट कह रहा है प्रथम राज्यसभा आयोग का गठन कब किया गया? प्रथम राज्य भाषा राजभाषा है तो प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किया गया था कब? तो ये किया गया था आपका जवाब हो जाएगा डी नंबर 1955 में किया गया था, ठीक है, 1955 में किया गया था। और इसके क्वेश्चन में पूछा जाता है प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष भी होता है तो बीजी खेर, ठीक है, बीजी खेर थे जो अनुच्छेद 344, अनुच्छेद 344 में राजभाषा के संबंध में आयोग का गठन किया गया है। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम ने मतदान की उम्र 21 वर्ष से कम करके 18 वर्ष कर दिया है? तो 21 वर्ष से कम करके 18 वर्ष कर दिया है, ये कौन सा आपका संशोधन हुआ था? तो ये संशोधन आपका हुआ था कौन सा? तो आपका हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठासीवां संविधान संशोधन, जो कि इकसठवां, ठीक है, मतलब उन्नीस सौ अट्ठासी का इकसठवां संविधान संशोधन था। इसमें से 21 वर्ष की उम्र घटाकर कितना कर दिया था? आपकी 18 कर दिया था, ठीक है। इसको भी याद रखना, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाता है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है मंत्री परिषद सामूहिक रूप से निम्न में से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो जो मंत्री परिषद होती है सामूहिक रूप से किसके प्रति होती है? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, अर्थात छाछठ का जवाब हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संसद का गठन होता है, तो भारतीय संसद का गठन आपका 79 अनुच्छेद के अकॉर्डिंग होता है, जो कि उस पर आपका संसद में लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति भाग लेते हैं, अर्थात संसद जो बनती है वो तीन लोगों से मिलकर बनती है। नेक्स्ट कह रहा है सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए किसी व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का अधिवक्ता होना चाहिए? तो उच्च न्यायालय अर्थात हाईकोर्ट का अधिवक्ता होना चाहिए कम से कम कितने वर्ष तक का? तो आपका जवाब यहाँ पर हो जाएगा अनुच्छेद 124 के अंतर्गत आपका उच्चतम न्यायालय दिया गया है और न्यायाधीशों की नियुक्ति भी दिया गया है राष्ट्रपति द्वारा। तो यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए नंबर, अर्थात 10 वर्ष तक वो किसी भी हाई कोर्ट का अधिवक्ता रहा हो तभी वो सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के योग्य बनेगा। या तो मान लीजिए कि उच्च न्यायालय का कम से कम 5 वर्ष तक क्या रहा हो, न्यायाधीश रहा हो, तो न्यायाधीश भी रहेगा तो भी हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है भारत का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है? रट लीजिए, बार बार क्वेश्चन आपसे आता है ये। भारत का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा आपका भारतीय स्टेट बैंक, ठीक है, भारतीय स्टेट बैंक है, यह भारत का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक है। बात आती है कि इसके मुख्यालय की, तो मुख्यालय कहाँ पर होता है? इसका मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में है, ठीक है, मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है 3 दिसंबर 2018 को किस देश ने तेल निर्यातक देशों के संगठन अर्थात ओपेक के सदस्य छोड़ने की घोषणा की है? सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यही है कि 3 दिसंबर 2018 को कतर ने, ठीक है, किसने? कतर ने किया, अर्थात यहाँ पर सी नंबर आपका हो जाएगा, कतर ने ओपेक की सदस्यता छोड़ने की घोषणा कर दिया है। बिल्कुल रट लेना इस क्वेश्चन को, जो हम बोल दें उसको बिल्कुल रट लेना, ठीक है।
अगला है कि निम्न में से किस संस्था को विश्व बैंक के सुलभ कर्ज विंडो के नाम से जाना जाता है? तो विश्व बैंक की एक संस्था है जिसे सुलभ कर्ज खिड़की के नाम से जानते हैं। तो ये आपका जो हो जाएगा, मतलब कि एक होती है आईडीए संस्था। कौन सी आईडीए संस्था होती है? यहाँ पर ये लिखा आईडीए, आईडीए मतलब इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, विश्व बैंक समूह का ही एक संगठन है और यह विश्व बैंक के सुलभ कर्ज विंडो के नाम से आपका जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष, कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आया भी है और संभावनाएं भी आपके आते, आते रहेंगे, क्योंकि जब तक 2020 तक ये बैठ नहीं जाएंगे कुर्सी पर तब तक ये क्वेश्चन आपका बनता ही रहेगा। तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन होंगे? तो पंद्रहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष होंगे वो आपके हो जाएंगे यहाँ पर D number N K Singh, N K Singh, ठीक है, एन के सिंह। और कह सकते हैं कि आपके सत्ताईस नवंबर 2017 को पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष योजना आयोग के पूर्व एनको को नियुक्त किया गया। और पंद्रहवें वित्त आयोग का जो कार्यकाल है यह आपका 2020 से 25 तक चलेगा, ठीक है ना। 2020 से इनका कार्यकाल स्टार्ट होगा और 25 तक आपका चलेगा। बस इनको घोषणा कर दी कि यही आपके बनेंगे। नेक्स्ट कह रहा है पुस्तक द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर के लेखक कौन है? बहुत पूछा जा रहा है इस समय, पुस्तक पुस्तकें पूछी जा रही हैं। तो पुस्तक द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर के जो लेखक हैं उन लेखक का नाम क्या है? तो लेखक का नाम हो जाएगा आपका ए नंबर संजय बारू। क्या है? संजय बारू है। संजय बारू वर्ष 2004 से अगस्त 2008 तक तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के मीडिया सलाहकार थे। ठीक है, तो मनमोहन सिंह के मीडिया सलाहकार थे आपके ये। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा है हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किसमें देखा गया? हरित क्रांति का सर्वाधिक जो प्रभाव देखा गया वो किसमें दिया गया था? आपका ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर, अर्थात गेहूं में देखा गया था। ठीक है, गेहूं में देखा गया था। और बात आती है कि भारत में हरित क्रांति की शुरुआत, तो भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में आपकी यहाँ पर हुई थी हरित क्रांति। और प्रसिद्ध कृषि वैज्ञानिक आपके कौन थे? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन रबी की फसल नहीं है? तो रबी की फसल देखिए यहाँ पर कौन सी नहीं है, तो आपका जवाब हो जाएगा ए नंबर, अर्थात जो धान है ये आपकी खरीफ की फसल है। और जैसे जौ दिया है आपका, चना दिया है, मसूर दिए, ये आपकी कैसी हैं? आपकी रबी की फसलें हैं। कैसी हैं? आपकी रबी की फसलें होती हैं। नेक्स्ट कह रहा है भारत की मुख्य खाद्यान्न फसल कौन सी है? तो भारत की मुख्य खाद्यान्न फसल कौन सी हो जाएगी? तो 76 का ए हो जाएगा, अर्थात चावल हो जाएगा। ठीक है, चावल आपको लगाना है, ना कि गेहूं लगाना। बहुत बच्चे गेहूं लगा देते हैं और गलती हो जाती है। चावल एक उष्णकटिबंधीय फसल है। चावल के बाद गेहूं देश का सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न है, मतलब कि चावल के बाद ही गेहूं आपको लगाना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, वर्ड प्रोसेसिंग एवं स्प्रेडशीट उदाहरण है। तो वर्ड्स प्रोसेसिंग एवं स्प्रेडशीट जो उदाहरण है वो किसके उदाहरण है? तो जवाब हो जाएगा आपका ए नंबर, ये आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। तो वर्ड प्रोसेसिंग और स्प्रेडशीट रट लेना, ये भी क्वेश्चन आपका हमेशा आता है। लोग इग्नोर कर देते हैं, कहते हैं नहीं रट जाएगा, रट नहीं जाएगा। जो चीज़ हम बोलते हैं उसको कॉपी में नोट कर लो, पेपर के एक दिन पहले यही क्वेश्चन देख के जाना, हमेशा आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो ये हो जाएगा आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा भारत का शास्त्रीय नृत्य नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा भारत का शास्त्रीय नृत्य नहीं है? तो 78 का जवाब आपका हो जाएगा यहाँ पर कौन सा, आपका डी नंबर हो जाएगा, डी नंबर। ये भांगड़ा जो आपका कहाँ का है? पंजाब का लोक नृत्य है और सभी आपके शास्त्रीय लोक नृत्य है, ठीक है। जैसे आपका कथकली केरल का है, कथक आपका कहाँ का है? कथक आपका उत्तर प्रदेश का है। तो भारतनाट्यम नाट्यम भी तमिलनाडु का है, ठीक है। तो इतना हो गया ना। अब यहाँ पर आता है 79। उससे पहले आपको बता दें हमारा दूसरा चैनल अगर आपने नहीं देखा है only UP triple S C by Dev, तो उस पर जाके डेली करंट अफेयर देख लीजिए। हम आपसे बार बार कहते हैं कि करंट अफेयर जरूर देखिए, अगर करंट अफेयर नहीं देखेंगे तो समझ लीजिए कि पाँच से आपके दस नंबर तक आपकी बिल्कुल ख़त्म काम, ठीक है। क्योंकि पंद्रह क्वेश्चन तो लगभग आते हैं इस समय करंट से रिलेटेड, पांच क्वेश्चन तो आप सॉल्व कर लेते हैं लेकिन दस नहीं कर पाते हैं। इसके लिए आपको करंट अफेयर पढ़ना अनिवार्य है। हम इसीलिए only UP triple S C by Dev के नाम से सिर्फ करंट अफेयर के लिए वहाँ पर सीरीज हम चलाए हैं। डेली आपको बीस से तीस करंट अफेयर कराते हैं, तो आप उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के नीचे लिंक दिया है, क्लिक करके उसे फॉलो कर लीजिए, आपके लिए फ़ायदा ही होगा। तो यहाँ पर अगला दिया है कि कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है। तो देखिए सार्क संगठन जो सार्क का मुख्यालय आपका काठमांडू है और इसका आपका देखिए सदस्य कौन सा नहीं है। तो देखिए हमने बताया था कि सार्क सदस्य में दो नहीं है आपके भारत के पड़ोसी देश जो हैं आपके आ, नौ, मतलब सात स्थलीय सीमा, दो जलीय सीमा और खुद का हो गया भारत, कितने हो गए दस। इसमें से दो नहीं है, एक चाइना नहीं है, एक म्यांमार नहीं है। तो ऑप्शन में देखिए कौन सा आपका नहीं दिख रहा है, उसके अकॉर्डिंग आपको दिख रहा होगा, और जो आपका नहीं सम्मिलित है तो आपका कौन सा है, सेवेंटी नाइन का जवाब हो जाएगा आपका सी नंबर चीन, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आपका आया है जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है हमारे वीडियो का। आपको कमेंट करके बताना होगा कि राष्ट्रीय गणित दिवस किसके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। राष्ट्रीय गणित दिवस किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है, आपको कमेंट करके बताना है कि किसके जन्म दिवस पर मनाता है, साथ में कब मनाया जाता है ये भी पॉइंट आपको कमेंट करके बताना है। अगला जो वीडियो होगा वहां पर ये पहला क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, प्लीज कमेंट जरूर करिएगा हमारे क्वेश्चनों को, ठीक है, और साथ में शेयर भी कर दीजिए, जल्दी से जल्दी हमारे सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिए, एक लाख तो कर दीजिए, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।